आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ करेले बनाने की यूनिक और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। इससे सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी और जो लोग करेले नहीं खाते हैं वो भी इसे खाना पसंद करेंगे। हाय एवरीवन, मैं नवनीता और मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आइए सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ छह मीडियम साइज के करेले को अच्छे से धोकर ले लिया है। अब पहले इसके ऊपर और नीचे वाले पार्ट को काट कर हटा देंगे। इसके बाद इसे लंबाई में काट लेंगे और इसे चेक करेंगे तो अगर बीज पके हैं तो इन्हें हम निकाल देंगे क्योंकि ये हार्ड होते हैं, इससे सब्जी का टेस्ट खराब हो जाएगा। और अगर बीज कच्चे हैं तो इन्हें आप रख सकते हैं। तो इसी तरह से सभी करेले को काट कर चेक कर लेंगे और मैंने यहाँ पे सभी करेले काट लिए हैं। अब दो मीडियम साइज के टमाटर लेंगे और इसकी बैक साइड में क्रॉस का मार्क बनाते हुए इस पर हल्का कट लगाएंगे, इससे टमाटर को छीलने में आसानी होगी। अब एक पैन लेंगे, इसमें टमाटर और सभी करेले को रख देंगे। इसके अलावा हम लेंगे प्याज, तो ये साइज में छोटी थी इसलिए मैंने ये तीन ली है। अगर आप मीडियम साइज की लेते हैं तो दो ले सकते हैं। दो सूखी हुई लाल मिर्ची, पाँच से सात पीस लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने रफली चॉप करके लिया है। अब इसमें तीन कप पानी डालेंगे, तो पानी हमें इतना डालना है कि ये सब सब्जियां अच्छे से डूब जाएं। अब इसमें एक टीस्पून नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे ढककर सात से आठ मिनट तक बॉईल होने के लिए रख देंगे। तीन से चार मिनट के बाद इन सभी सब्जियों को एक बार पलट देंगे ताकि ये सब तरफ से अच्छे से बॉईल हो सके और इसके बाद इसे फिर से ढककर तीन से चार मिनट तक और बॉईल करेंगे। सब्जियों को बॉईल होते हुए लगभग आठ मिनट हो चुके हैं और टमाटर का छिलका भी अलग हो गया है। तो अब गैस को ऑफ करेंगे और इन सभी सब्जियों को हम प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि ये अभी काफी गर्म है, तो इन सभी को कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। अब करेले को काट लेंगे, तो मैं तो इन्हें चार पीस में थोड़े बड़े साइज में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें गोलाई में या फिर जो भी साइज आपको पसंद हो उसी हिसाब से कट कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सभी करेले काट लिए हैं। अब एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, मिर्ची सभी को डाल देंगे। तो प्याज को मैंने बीच से काट लिया है ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। टमाटर को छील लेंगे और इसके ऊपर वाले पार्ट को काट कर हटा देंगे और उसके बाद इसे रफली चॉप कर लेंगे। और इसके बाद इन सभी को ग्राइंड करते हुए इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारी एक स्मूथ प्यूरी रेडी हो गई है। अब कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच ऑयल डालकर इसे गर्म करेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें बॉईल किए हुए करेले डालकर इन्हें हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इन्हें हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। करेले लाइट ब्राउन हो गए हैं तो इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये लगभग सेवेंटी से अस्सी परसेंट तक कुक हो गए हैं, बाकी का हम इन्हें ग्रेवी में पकाएंगे। अब सेम कढ़ाई में सब्जी बनाएंगे तो इसमें हाफ टी स्पून जीरा और एक टीस्पून सौंफ डालकर इसे ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दो पिंच हींग डालकर इसे भी कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे और अब इसमें प्योरी ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी। तो ये मैंने मिक्सर जार को धोकर ले लिया है क्योंकि इसमें भी काफ़ी प्यूरी लगी हुई थी। अब इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक टेबलस्पून कसूरी मेथी डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाफ टी स्पून गरम मसाला डालकर इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच मलाई। इससे ग्रेवी क्रीमी होगी और साथ ही में ये करेले की कड़वाहट को भी बैलेंस करेगी। और अब इसे एक मिनट तक लगातार चला लेंगे, इससे मलाई फटेगी नहीं। आप इसकी जगह दही भी ले सकते हैं। अब इसे ढककर चार से पाँच मिनट तक या फिर मसाले से ऑयल अलग होने तक कुक करेंगे। ग्रेवी अच्छे से पक गई है और इससे ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अब इसमें फ्राई किए हुए करेले डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं सब्जी को ड्राई बना रही हूँ, अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसे ढककर चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे। लगभग पाँच मिनट हो गए हैं और सब्जी हमारी ऑलमोस्ट बन गई है। अगर आपको लगे कि करेले हार्ड हैं तो इसे कुछ देर के लिए और कुक करें। अब इसमें हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। अमचूर पाउडर की जगह आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो ये सब्जी हमारी बन गई है और अब हम इसे सर्व करेंगे। इस सब्जी को आप फुलके, पराठे, पूड़ी किसी के साथ में भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। इसे गार्निश करेंगे थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिए से। इस सब्जी को आप फ्रिज में रखकर तीन से चार दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी करेले की इस रेसिपी को ट्राई करें और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।